नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयर्याणं नमो वज्रायाणं नमो लोये सव्वसाहूणं। मंगलं भगवान वीरो मंगलं गौतमो गणी मंगलं कुंद कुंदार्यो जैन धर्मोस्तु मंगलम। सर्वमंगल मांगल्यं सर्वकल्याणकारकं प्रदानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनम, जैनं जयतु शासनम। नमयोर्जिणं वीरं अनंतवर्णानदंसण सहावं वोच्छामिणियं सारं Kevali शुद्ध Kevali वाणिदम। भगवान कुंद कुंद आचार्य देव के द्वारा निज भावना के निमित्त रचित महान Paramagam नियमसार जी शास्त्र है। इसके शुद्ध भाव अधिकार के 71 कलश पर हमारी चर्चा हुई और उसमें ये बात कही गई कि जिन सुबुद्धियों और कुबुद्धियों में पहले से ही शुद्धता है उनमें कुछ भी भेद मैं किस नए से जानूं। ऐसा कहकर त्रिकाली द्रव्य स्वभाव की अधिकता और व्यवहार नय की तुच्छता का परिज्ञान मुनिराज पद्म प्रमलधारी देव ने कराया। इसके बाद देखो 48 नंबर की गाथा आई और 48 नंबर की गाथा में भी वही विषय आया। क्या विषय? कि लोकाग्र में जैसे विराजे जीव हैं भवलीन त्यों, है ना। और कैसे कैसे विराजते हैं लोकाग्र में? तो ऊपर की लाइन कि बिन देह अविनाशी अतीन्द्रिय शुद्ध निर्मल सिद्ध ज्यों, कि सिद्ध भगवान देह रहित हैं, अविनाशी हैं, अतीन्द्रिय हैं, शुद्ध हैं, निर्मल हैं, है ना। और लोकाग्र में जैसे वे सिद्ध परमात्मा विराजते हैं वैसा ही भवलीन संसारी को जानो। तो इसमें भवलीन संसारी कह करके आचार्य भगवान एक तरफ सिद्ध पर्याय की, देखो सिद्ध लोकाग्र में विराजते हैं ऐसे सिद्ध, है ना, और इधर भवलीन संसारी, तो अवस्था में तो एक सिद्ध दशा है और एक भवलीन की दशा है, है ना। लेकिन सभी जीव जैसे सिद्धात्मा प्रकट परमात्मा हो गए, भवलीन संसारी जीव भी वैसे ही हैं। शुद्ध द्रव्य स्वभाव की अपेक्षा से देखो तो उनमें कोई अंतर नहीं है। और इस गाथा का हेडिंग ये दिया कि और यह कह करके क्या कहना चाह रहे हैं कि पिछली गाथा से संबंध जोड़ा है कि और यह कार्य परमात्मा तथा कारण परमात्मा में अंतर न होने का कथन है। कार्य परमात्मा किसे कहते हैं? कि परमात्मा दशा जिनको पूर्ण प्रकट हो गई, सिद्ध दशा, वो कारण परमात्मा दशा कहलाती है कि कार्य परमात्मा दशा कहलाती है। कार्य परमात्मा माने वो कार्य रूप से परमात्मा हो गए, कार्य माने पर्याय रूप से। तो पर्याय रूप से जैसे परमात्मा है वैसा ही कारण रूप से निज आत्मा है। आइए त्रिकाली स्वभाव, ये बात इसमें बताई गई। इसमें मैंने देखो क्या बात कही, देखो टीका भी जरा देख लो, क्योंकि अपन सोच रहे हैं कि उन 50-50 गाथा तक अपन पूरा करेंगे प्रकरण थोड़ा, क्योंकि 49 गाथा भी समझने जैसी है और 50 गाथा तो गजब है, है ना। और उसके बाद मुझे एक और बिंदु आपको इसमें बताना है शुद्ध भाव अधिकार में, जो आजकल हवा चलती है ना, कौन सी, कि ये सब आचार्यों के मान्य हैं, मुनिराजों के मान्य हैं, श्रावक और सम्यक दृष्टियों के ग्रंथ मान्य नहीं है। वो मैं आपको बताऊंगा कुंद कुंद आचार्य के शब्दों में बताऊंगा, देखो वो भी चर्चा करूंगा, देखो, है ना। तो देखो यहां पर क्या कहा कि जिस प्रकार लोकाग्र में सिद्ध परमेष्टि भगवान कैसे हैं वे, कि निश्चय से पांच शरीर के प्रपंच के अभाव के कारण अशरीरी है। पांच शरीर, कौन कौन से पांच शरीर होते हैं? औदारिक, वैक्रियिक, आहारक, तेजस और कारमान। आपके पास कितने शरीर हैं इनमें से? ये सारी पट्टियां उल्टी पड़ी हुई है सब। मैंने क्या बोला, आपके पास कितने शरीर हैं? तो आपने कह दिया 3 शरीर। अरे पहले तो ये नक्की करो कि मैं अशरीरी हूं, आत्मा के कौन से शरीर होते हैं, है ना। और फिर अशरीरी हूं ये नक्की करने के बाद फिर अगर आप संयोग की अपेक्षा से तीन शरीरों का संयोग है, आत्मा को शरीर थोड़ी है, शरीरों का संयोग कहलाता है। लेकिन वो संयोग कौन कह सकता है कि जिसे स्वभाव का पता हो वो संयोग की बात कर सकता है। और जिसको स्वभाव का पता नहीं है ना, तो वो शरीर को ही आत्मा मानता है। अभी उत्तर आ रहे हैं, अंदर की जो वासना होती है ना, वो उछल उछल करके अंदर में बाहर आती है। अभिप्राय, वासना माने अंदर का अभिप्राय। तो शरीर को आत्मा मानने का अभिप्राय पड़ा है तो कोई प्रश्न आएगा ना तो अपना यही उत्तर आएगा कि हाँ मेरे पास अभी तीन शरीर है, हाँ ये आएगा, यही उत्तर आएगा। लेकिन भाई पहले पे पहले नक्की ये करो कि आत्मा शरीर से सर्वथा भिन्न है। सर्वथा भिन्न जिसने जाना, फिर वो शरीर सापेक्ष आत्मा का कथन भी करे तो उसका कथन अनुपचरित सद्भूत व्यवहार में नहीं उपचरित, नहीं, ये अनुपचरित असद्भूत व्यवहार में है नहीं ऐसा। तो ये भगवान कैसे हैं भैया? तो वो कहते हैं भगवान तो अशरीरी हैं, बराबर। फिर उसके बाद क्या लिया? निश्चय से नर नारकादि पर्यायों के त्याग ग्रहण के अभाव के कारण अविनाशी है। नर नारकादि पर्याय, अब नर नारकादि पर्याय में भी हम शरीर पकड़ते हैं। नर नारकादि पर्याय में गुरुदेव ने अर्थ किया था कि नर नारकादि पर्याय माने उस औदयिक भाव, ये शरीर तो पुद्गल की पर्याय है, ये आत्मा की पर्याय कहां से हुई, है ना। तो उसके उस औदयिक भाव के भी ग्रहण, त्याग और ग्रहण के अभाव के कारण सिद्ध भगवान कैसे हैं? अविनाशी है। अब और देखो आगे, परम तत्व में स्थित, नियम सार की भाषा भी कोई अलग है, आया? परम तत्व में स्थित, परम तत्व कौन है? जो त्रिकाली स्वभाव है ना, परम पारणामी भाव, वो उसको बोलेंगे परम तत्व, और उसके सामने छायिक भाव भी अपरम तत्व है, है ना। अभी राग को अपरम मानने में जीव को पसीना आवे, छायिक भाव भी अपरम है। देखो जब द्रव्य और पर्याय की चर्चा चलती हो, है ना, तो छायिक भाव भी अपरम भाव है और त्रिकाली द्रव्य स्वभाव वो परम भाव है। और जब पर्यायों पर्यायों में चर्चा चलती हो तो छायिक भाव परम भाव और बाकी तीन भाव अपरम भाव। तीन में चर्चा चले तो हाँ औदयिक भाव अपरम भाव में चला जाएगा, समझ लो वो तो जैसे भी। कहने का मतलब क्या कि छायिक भाव को भी जो जैन दर्शन अपरम भाव कहता हो, परम तत्व। तो अब यहां पर कौन सी तत्व की बात है कि अभी देखो परम तत्व में स्थित, पारणामिक भाव में स्थित, कारण परमात्मा में स्थित, त्रिकाली ध्रुव द्रव्य स्वभाव में स्थित सहज दर्शनादि रूप, माने सहज ज्ञान, सहज दर्शन, सहज सुख, सहज वीर्य स्वरूप, है ना, सहज ज्ञानादि रूप कारण शुद्ध स्वरूप को, कारण शुद्ध स्वरूप को त्रिकाली को युगपत जानने में समर्थ ऐसी सहज ज्ञान ज्योति द्वारा जिसमें से समस्त संशय दूर कर दिए गए हैं, ऐसे स्वरूप वाले होने के कारण वे अतीन्द्रिय हैं। ये थोड़ा इस बोल का, अब ये जो तीसरा बोल है ना, ये बहुत गंभीर बोल है। अभी इसकी चर्चा अपन गुरुदेव के प्रवचन से करते हैं। देखो, और चौथा क्या लिया? चौथा लिया मलजनक क्षायोपशमिकादि औदयिक आदि क्यों नहीं लिया? कि अरे जब क्षयोपशम को भी मलजनक कह रहे हैं, क्षयोपशमी आदि माना औदयिक तो आ ही गया, औदयिक तो क्षयोपशम के पहले ही आ गया, अब क्षयोपशम के आगे और कौन से लेना? औपशमिक, छायिक, ये भाव को क्या कहा उन्होंने? मलजनक। कि कैसे मलजनक भाई साहब? छायिक भाव तो निर्मल है, कि छायिक भाव तो निर्मल है, औपशमिक भाव तो निर्मल है, क्षयोपशमिक भाव तो निर्मल है, लेकिन इनका आश्रय करेंगे तो विकल्प उत्पन्न होगा। तो विकल्प का उत्पादक होने की वजह से इनका आश्रय विकल्प का उत्पादक है, विकल्प है मल, और इनका आश्रय विकल्प का उत्पादक होने से ये भाव मलजनक है, है ना। और मल माने तो समझते हो, समझाने की जरूरत नहीं ज्यादा। विकार, विभाव, है ना। यहां विभाव शब्द आया वो विशेष भाव के अर्थ में आया, और विकार शब्द आया वो मलिनता के अर्थ में आया। मलिनता उत्पन्न होगी, विकल्प उत्पन्न होगा, राग उत्पन्न होगा। छायिक भाव स्वयं वीतराग स्वरूप है, लेकिन छायिक भाव का आश्रय राग का उत्पादक है।
आगे बात समझ में। क्षय समय आदि विभाव स्वभावों के, विभाव स्वभाव माने विशेष भाव रूप जो स्वभाव है, स्वभाव माने अपना भाव है, उस विशेष भाव माने वो पर्याय का भाव है, इनको ये ऐसा के अभाव के कारण निर्मल है। हाँ, परंपरा। और द्रव्य कर्मों तथा भाव कर्मों के अभाव के कारण विशुद्ध आत्मा है। उसी प्रकार संसार में भी यह संसारी जीव किसी नए के बल से, माने किसी नए से शुद्ध है। और वो नए कौन सा है? तो वो नए शुद्ध नए, परम शुद्ध नए, परम शुद्ध निश्चय नए, शुद्ध द्रव्यार्थिक नए, जिस नाम से आपको कहना हो। आ गया? तो वो इसमें अतीन्द्रिय का बोल जरा गुरुदेव के आधार पर तो देखो जरा, वो बहुत मार्मिक बोल है। मैं पेज बोलता हूं, देखो ये पेज नंबर मेरे हिंदी में 328 पेज है, गुजराती में देख लीजिए आप कितना पेज है। 2-3 पेज प्रवचन का निकलेगा, उसके बाद आता है। बड़े अक्षरों में, बोल्ड अक्षरों में है कि परम तत्व में स्थित सहज दर्शनादि रूप कारण शुद्ध स्वरूप को 373 273, हाँ आगे मिला कि परम तत्व में स्थित सहज दर्शनादि रूप कारण शुद्ध स्वरूप को युगपत जानने में समर्थ ऐसी सहज ज्ञान ज्योति द्वारा, जिसमें से समस्त संशय दूर कर दिए गए हैं, ऐसे स्वरूप वाले होने के कारण अतीन्द्रिय है। पहले तो उन्होंने पूरा बोल पढ़ा, अब कहते हैं कि इंद्रिय को स्पर्श ही नहीं, जड़ इंद्रिय को स्पर्श ही नहीं, भावेंद्रिय पर्याय में है, उसे यहां गिनने में नहीं आया। देखो द्रव्य इंद्रिय का तो आत्मा स्पर्श ही नहीं करता। क्यों नहीं करता? क्योंकि वो शरीर के अंग रूप द्रव्य इंद्रियां हैं, और एक द्रव्य दूसरे द्रव्य को स्पर्श नहीं करता। ये तो जैन दर्शन का जगत विदित सिद्धांत है ना, पहले कलश में आ चुका ना। हाँ, तो उसको यहां गिनने और जो भावेंद्रीय पर्याय में है, यानी भावेंद्रीय माने क्या होता है? ज्ञान का खंड खंड होना, माने खंड खंड ज्ञान का उगाड़ है ना। तो ज्ञान का जो खंड खंड बना है कि वो भावेंद्रीय पर्याय में है, तो उसे यहां गिनने में नहीं आया।
क्या गिनने में नहीं आया? तो उसे आत्मा का ज्ञान ही नहीं कहते, वो तो खंड खंड भावेंद्रिय है। समय सार 31वीं गाथा में कहा, जो इंद्रिय जिनित्ता भावेंद्रिय, द्रव्येंद्रिय और भगवान, भगवान माने कौन? इंद्रिय का विषय बनने वाला पदार्थ, सब इंद्रिय में जाते हैं। एक इंद्रिय शब्द आया, जो इंद्रिय जिनिता, और उस इंद्रिय शब्द में से Amrut Chandra आचार्य भगवान ने तीन बातें निकाली। कौन कौन सी तीन बातें निकाली? द्रव्येंद्रिय, भावेंद्रिय और इंद्रिय के विषयभूत पदार्थ, है ना। तो वो तीनों से भेद ज्ञान करना। मन द्रव्य इंद्रिय जड़ रूप है, भगवान आत्मा चैतन्य स्वरूप है। भावेंद्रिय खंड खंड रूप है, भगवान आत्मा अखंड है। इंद्रिय के विषयभूत पदार्थ संग रूप है, भगवान आत्मा असंग रूप है। समझ आ गया? तीनों को अलग अलग रखो पहले तो। देखो, जड़ इंद्रिय कैसी है, द्रव्य इंद्रिय कैसी है? कि जड़ रूप, भगवान आत्मा चैतन्य रूप। भावेंद्रिय कौन सी? खंड खंड रूप, उसके सामने भगवान आत्मा अखंड रूप। इंद्रिय के विषयभूत पदार्थ कैसे हैं? कि संग रूप, संग है ना, संयोग है ना, और भगवान आत्मा कैसा है? असंग। तो अब इसको ऐसे ऐसे पढ़ेंगे, जड़, खंड रूप तथा संग रूप द्रव्येंद्रिय, भावेंद्रिय और इंद्रिय के विषयभूत पदार्थों को चैतन्य रूप, अखंड, असंग निज भगवान आत्मा से निर्मल भेदाभ्यास की प्रवीणता द्वारा अपने से सर्वथा भिन्न किया। आगे बात समझ में? माना तीन बोल द्रव्येंद्रिय, भावेंद्रिय और इंद्रिय के विषयभूत पदार्थ के रखो, और इधर उसके सामने उससे विरुद्ध तीन बोल भगवान आत्मा के, इनसे इसको भिन्न किया। क्यों? अभी तक हमारा एकत्व किसमें है? अभी तक हमारा एकत्व द्रव्येंद्रिय में है, अभी तक हमारा एकत्व भावेंद्रिय में है, अभी तक हमारा एकत्व इंद्रिय के विषयभूत पदार्थों में है। जबकि भगवान आत्मा चैतन्य स्वरूप है, अखंड है, असंग स्वरूप है। तो जब हमने अखंड, चैतन्य और असंग रूप भगवान आत्मा को भिन्न करना, भिन्न जानना है, तो भिन्न जानने का साधन क्या है?
समझो, द्रव्य इंद्रिय से भगवान आत्मा को भिन्न जानना, सरल भाषा में कहें द्रव्य इंद्रिय से भगवान आत्मा को भिन्न जानना, भाव इंद्रिय से भगवान आत्मा को भिन्न जानना, और इंद्रिय के विषयभूत पदार्थों से भगवान आत्मा को भिन्न जानना, ये साधन क्या है? तो उन्होंने कहा निर्मल भेदाभ्यास की प्रवीणता। ये आचार्य Amrut Chandra के शब्द पढ़ रहा हूं मैं। इसके द्वारा आप इनको आत्मा से सर्वथा भिन्न जान सकते हो। देखो इसका मतलब क्या हुआ कि सर्वथा भिन्न तो वे हैं, लेकिन तुम्हें हमें अनिर्मल अभेद ज्ञान के कारण, यानी अपनी मूर्खाई से, है ना, उधर आया ना निर्मल भेदाभ्यास की प्रवीणता, तो इसका उल्टा करो कि निर्मल की जगह करो अनिर्मल, भेदाभ्यास की जगह करो अभेदाभ्यास। इनको अभेद मान के बैठे हैं, और वो वहां है प्रवीणता, यहां कहेंगे मूर्खाई की वजह से एक जैसे दिखते हैं। मैं जिसे शरीर और आत्मा एक दिखता है, कहते हैं जगत में वो मूर्खों का शिरोमणि है। जिसे भावेंद्रिय और आत्मा एक दिखते हैं वो जगत में मूर्खों का सिरताज है, है ना। और जिसे इंद्रिय के विषयभूत पदार्थ और भगवान आत्मा एक दिखता है, एक होता नहीं और फिर भी दिखता है, तो जो होता नहीं वो दिखे, उसे क्या कहेंगे अपन? जैसे अब समझो कि एक 2000 का नोट है, ठीक है, तो एक 2000 का नोट आपको कितना दिखना चाहिए? बोलो कितना दिखना चाहिए? 2000 का नोट, एक 2000 का नोट एक ही दिखना चाहिए ना, ठीक है। अब किसी को आंखों में बहुत ज्यादा, समझिए, और उसको वो एक 2000 का नोट उसके सामने रखो तो उसको दो दिखते हैं, तो अपन क्या कहेंगे? गजब, एक है और दो दिखते हैं, गजब। गजब है या रोग है? हैं? क्या करते हैं अपन? अगर ऐसे दो दो एक चीज अपने को दो दो दिखने लगे तो आंख का रोग है ना वो, उसका इलाज कराते हैं कि नहीं कराते? इसी तरह यहां कहते हैं कि भिन्न चीज तेरे को अभिन्न दिखने लगे, और अकेली भिन्न ही नहीं, सर्वथा भिन्न शब्द का प्रयोग किया Amrut Chandra आचार्य ने, तीनों में सर्वथा भिन्न शब्द का प्रयोग किया। सर्वथा भिन्न का मतलब मेरे द्रव्य क्षेत्र काल भाव में जो नहीं हो वो मुझसे सर्वथा भिन्न है।
खंड खंड भावेंद्री, तो वो मेरे ज्ञान का स्वरूप ही नहीं है। वो तो 31 गाथा में पढ़ना विस्तार से, है ना। तो वो तुझे अभिन्न दिखता है, इसका मतलब तू इंद्रियों का तू इंद्रिय जिनिता नहीं है, तू इंद्रियों को जीतने वाला नहीं है, बल्कि तू तो इंद्रियों से जीता गया है। माने इंद्रियों ने तेरे पे विजय प्राप्त करी है। अज्ञानी इंद्रियों से जीता गया है और ज्ञानी ने इंद्रियों को जीता है। ख्याल में आया? क्या मतलब? कि एक तो घोड़े पे चढ़ता है और एक पर घोड़ा चढ़ता है। समझ में आया कि नहीं है? क्या कहा कि घोड़े पे चढ़ता है वो सरपट सरपट भागता है, और जिस पर घोड़ा चढ़ जाता है मुझे बताने की जरूरत नहीं क्या होता है। आगे बात समझ में है ना? तो जो घोड़े पर चढ़ गया, मैंने जिसने इंद्रियों को जीता। अब इंद्रियों को जीता मतलब क्या? कि अनिंद्रिय भगवान आत्मा का जिसको लक्ष्य हो गया, माने उसने इंद्रियों को जीता, माने वो घोड़े पे चढ़ गया। तो अब तो सरपट भागेगा वो, मोक्ष की ओर उसके कदम निरंतर बढ़ रहे हैं, है ना। और जो इंद्रियों से जीता गया, अर्थात जिसने द्रव्य इंद्रिय, भावेंद्रिय और इंद्रिय के विषयभूत पदार्थों में एकत्व किया, अपने भगवान आत्मा अनिंद्रिय स्वभाव को भूल गया, इसका मतलब यह हुआ कि वो इंद्रियों द्वारा जीता गया, माने घोड़ा उसके ऊपर चढ़ गया। तो किसी के ऊपर घोड़ा पैर दे देवे, आ गया, कहने की जरूरत नहीं है, समझ लेना, है ना। ये है भैया। तो यहां पर क्या कहा, यहां पर क्या कह रहे हैं कि इस लोक की ओर का लक्ष्य छोड़कर अपने अतीन्द्रिय स्वरूप में जहां आता है, नान सहावाधियम मुनदि आदम, अपने ज्ञान स्वभाव से जो अधिक है, ऐसी अधिक माने भिन्न है, ऐसी मुनदि अर्थात जानता है, तम जिनिंदियम साधु साहू, उसे Sarvagya माने परमात्मा, अनंत परमात्मा जितेंद्रिय कहते हैं। समझ में आ गया? और ये जितेंद्रिय ये भगवान की पहले नंबर की लेकिन जघन्य स्तुति है।
यानी ये सम्यक दर्शन है, जितेंद्रिय जिन, ये सम्यक दर्शन है। और आगे फिर और भी स्तुतियों का वर्णन आया ना, वो मुनि दशा में उपशम श्रेणी और क्षायिक श्रेणी होती, उसकी बात करी है। आहा हा, इन इंद्रियों को जीता और बाहर का भोग नहीं लिया, ऐसा नहीं। साहब हमने तो पांच इंद्रिय के, हम तो देखो, हम तो अभी बिल्कुल कठोर कठोर शिलाओं पर बैठते हैं, कोमल गद्दों का हम प्रयोग नहीं करते, है ना, सब सटरस नीरस भोजन करते हैं, है ना, किसी तरह का सुगंध आदि का प्रयोग नहीं करते, किसी तरह के रंग राग नहीं देखते, किसी तरह के रंग राग नहीं सुनते, है ना, ये पांचों इंद्रियों के भोग हम नहीं करते। तो क्या इंद्रियों को जीत लिया? कहते ऐसा नहीं है भैया, इंद्रियों से तुझे भगवान आत्मा भिन्न अनुभव में आया कि नहीं? अगर अनिंद्रिय भगवान आत्मा तुझे अनुभव में नहीं आया तो तू इंद्रियों का विजेता नहीं हो सकता। ये बात आई। तो यहां पे कहा कि द्रव्येंद्रिय, भावेंद्रिय और इंद्रिय के विषय, इन तीन से भिन्न ज्ञायक ज्ञान स्वभाव का जिसने अनुभव किया वह इंद्रियों से पार है। यहां भी यह कहा और वो बोल वापस गुरुदेव ने पढ़ा। फिर इसके बाद अगले प्रवचन में इसी बोल को बहुत थोड़ा स्पष्ट किया उनने। 2-3 पेज छोड़ना पड़ेगा आपको प्रवचन के। ये आया ना, देखो ये यहां पर पेज नंबर मेरे इसमें 331 नंबर का पेज है, आपको शायद 2-4 पेज आगे होगा। देखो भैया, हाँ, इसमें यहां पे लिया कि ऐसे परम तत्व में स्थित, तो परम तत्व माने भगवान आत्मा में स्थित जो सहज दर्शनादि रूप कारण शुद्ध स्वरूप को युगपद जानने में समर्थ है ना। हाँ, इंद्रियों में क्या होता है भैया कि इंद्रिय ज्ञान में युगपद जानने की सामर्थ्य नहीं होती। होती? इंद्रिय ज्ञान में युगपद जानने की सामर्थ्य होती है ना? वो तो खंड खंड रूप से जानता है, है ना। तो युगपद जानने में समर्थ, वह तो कारण परमात्मा को जानने में समर्थ है। हाँ, आ गया? और प्रगट पर्याय को जानने में एक साथ समर्थ है। दो बातें, कारण परमात्मा को जानने में समर्थ और प्रगट पर्याय को एक साथ जानने में समर्थ। आ गया? हाँ, प्रगट पर्याय को एक साथ जानने में समर्थ है। जानने का स्वभाव है, वह किसे नहीं जाने। बहुत गजब का वाक्य है। जानने का स्वभाव है, वो किसे नहीं जाने। Gyey जो भी है सबको जाने। और उसे अवधि क्या, काल की मर्यादा नहीं होती। अवधि क्या कि भाई दो समय या तीन समय लगे, ऐसी अवधि नहीं है। एक ही समय में नहीं साहब दो समय लगेगा तो नहीं, इतना जानना पड़ेगा तो मुझे थोड़ा टाइम लगेगा। केवल ज्ञानी भगवान तीन लोक तीन काल को एक साथ जानते हैं, है ना। अपने को कोई कहे कि नहीं मेरे को टाइम लगेगा, केवल ज्ञानी भगवान ने कहा कि देखो भाई तीन लोक को जानना है तो कम से कम तीन समय तो दो मुझे, है? कि पहले समय में अधोलोक को जानूं, फिर मध्य लोक को जानूं, फिर ऊर्ध्व लोक को जानूं, उसके बाद चौथे समय अपनी आत्मा को जानूं, फिर पांचवें समय बाहर निकलूं, फिर तुम जिसको कहो उसको जानूं। ऐसा नहीं है, अवधि नहीं है उसको। एक समय में तीन काल तीन लोक को जानने में समर्थ, एक समय में अपने कारण परमात्मा को जानने में समर्थ, एक समय में अपनी कार्य परमात्मा दशा को जानने में समर्थ। अरे सच तो ये एक समय में लोकालोक को जानने में समर्थ। बोलो क्या नहीं जानते हो? ज्ञान की चमत्कारिक सामर्थ्य का भरोसा तो आवे जीव को, है ना। और ऐसी सामर्थ्य ज्ञान में पड़ी है, हमारे ज्ञान में आपके ज्ञान में भी ये सामर्थ्य पड़ी है। अरे प्राप्त की तो प्राप्ति हुई है, ये सामर्थ्य नहीं होती तो आती कहां से? सिद्ध परमात्मा को, अरिहंत परमात्मा को एक समय में स्व और पर को जाने। कि चलो स्व और पर दो हैं तो दो को जानने में दो समय लगेंगे। गजब बात ये देखो, अच्छा एक बात और समझो कि स्व पर को जानना कहां होता है? ज्ञान की पर्याय में, है ना। पर को जानने के लिए पर की ओर झांकने भी नहीं जाना पड़ता। ज्ञान की चमत्कारिक सामर्थ्य ऐसी कि भूतकाल की पर्यायें प्रकट होकर के नष्ट हो गई और भविष्य काल की पर्यायें अभी प्रकट ही नहीं हुई, वर्तमान में तो केवल वर्तमान पर्याय प्रकट है, लेकिन उस ज्ञान की दिव्यता का स्वरूप विचार करो कि जो ज्ञान अप्रगट और अनुत्पन्न पर्यायों को भी, वर्तमान में बीत चुकी उन पर्यायों को भी और अनुत्पन्न पर्यायों को भी, अपनी को भी और परकी को भी एक समय में जानता है। हाँ, प्रगट सकल द्रव्य के गुण अनंत पर जाय अनंता, जाने एक एक काल प्रगट Kevali भगवंता। समझ आ गया? और वो सारा जानना अपने ज्ञान में होता है, स्व का भी और पर का भी। क्यों? क्योंकि स्व पर प्रकाशक दो स्वभाव नहीं है, एक ज्ञान का द्विरूप स्वभाव है, है ना? दो स्वभाव नहीं है कि स्व प्रकाशक स्वभाव अलग है और पर प्रकाशक स्वभाव अलग है। स्व पर प्रकाशक रूप स्व प्रकाशक है। ये शुद्धोपयोग अधिकार के जो गुरुदेव के प्रवचन है, कारण कार्य नियम के सातवें भाग में, क्या माना वो स्व पर प्रकाशक रूप ज्ञान का प्रकाशन है वो, कि कैसे ज्ञान का, कि जिसमें स्व और पर दोनों का प्रकाशन एक साथ हो रहा है। है इंद्रिय ज्ञान में सामर्थ्य है कि इंद्रिय ज्ञान में ये सामर्थ्य नहीं है। पहली बात तो रूपी को जानने के अलावा अरूपी को जानने की सामर्थ्य नहीं है, ठीक है। और रूपी को भी स्कंद को जानने की सामर्थ्य है, उसमें भी एक इंद्रिय पुद्गल के एक गुण की पर्याय को जान सकता है। रसना इंद्रिय स्पर्श गुण की पर्याय को जान सकती है, वो नहीं सॉरी, स्पर्श इंद्रिय स्पर्श गुण की पर्याय को जान सकती है, वो रस की पर्याय को नहीं जान सकती। पर्याय को जानता है, गुण को नहीं जानता, द्रव्य को नहीं जानता। कौन? इंद्रिय ज्ञान। पुद्गल मूल द्रव्य तो पुद्गल है ना, और स्पर्श की 8 पर्याय, लेकिन मूल गुण तो स्पर्श है ना। गुण को जानता हो कि पर्याय को जानता है? और पर्याय भी स्थूल हो तो जानता है, उसकी सूक्ष्म पर्याय को नहीं जानता। यानी कितनी कंडीशन है। ज्ञान उसे कहते हैं कि जगत में Gyey हो और उसे ना जाने, उसका नाम ज्ञान है। ये तो सामने पड़ी हुई चीज को नहीं जान सकता समग्र रूप से। क्या बोले इसको? आगे बात समझ में? हाँ, तो ये देखो, तो ये कहा एक ही समय में स्व पर को जाने, और फिर कैसे जाने कि अपने में रहकर अपने असंख्यात प्रदेशों में से ज्ञान की पर्याय बाहर निकली नहीं और अलोकाकाश तक का पता लेकर के आ गई। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ज्ञान की अपनी स्व सामर्थ्य से Gyey जानने में आते हैं, गेयों के कारण से ज्ञान नहीं होता। क्योंकि अगर गेयों के कारण से ज्ञान हो तो गेयों की ओर तो जाए ज्ञान पर्याय, Gyey ना तो ज्ञान पर्याय में Gyey आते, ना ज्ञान पर्याय Gyey में ज्ञान पर्याय Gyey में जाती, और ज्ञान पर्याय में जानना होता है तो काय का जानना होता है फिर तो ज्ञान का जानना ज्ञान रूपी है। Gyey का जानना कहते हैं ना, तो वो तो Gyey जैसा ज्ञान में बनने वाला ज्ञाकार सच में है ज्ञानाकार, अपने में रहकर जानता है। देखो आ गया, अपने क्षेत्र में रहकर, अपने क्षेत्र में जो शरीर आदि है वहां आत्मा है, माने जहां आत्मा का क्षेत्र है उसी क्षेत्र में शरीर आदि भी है। क्षेत्र तो न्यारा, अब समझाने में क्या बोले, देखो आत्मा का क्षेत्र कितना, असंख्यात प्रदेशी, बराबर, और शरीर का क्षेत्र कितना, कितने प्रदेशी बच्चा बताओ, हैं? अनंत प्रदेशी क्यों, असंख्यात प्रदेशी क्यों? तीन ही उत्तर आएंगे, संख्यात, असंख्यात और अनंत। अब तीनों उत्तर आप दोगे तो मैं उसमें प्रश्न खड़ा करूंगा ऐसा क्यों? आत्मा के तो असंख्यात प्रदेशी क्षेत्र है, बराबर है, शरीर का क्षेत्र कितना प्रदेशी है? अनंत प्रदेशी क्यों? हां, कि अरे शरीर का एक एक परमाणु एक एक प्रदेशी है, माना एक एक परमाणु के कितने प्रदेश है? एक प्रदेश। तो शरीर में जितने परमाणु होंगे ना उतने प्रदेश कहलाएंगे उसके। तो शरीर अनंत परमाणुओं का पिंड है, तो शरीर अनंत प्रदेशी है और आत्मा असंख्यात प्रदेशी है। बोलो शरीर और आत्मा के प्रदेश भिन्न ख्याल में आए कि नहीं आए? ऐसे है वो। अब रह साहब आत्मा शरीर के क्षेत्र में, अरे कहां शरीर का क्षेत्र है? शरीर का क्षेत्र एक एक परमाणु का क्षेत्र न्यारा न्यारा है। स्कंद की अपेक्षा से असंख्यात अनंत प्रदेशी है। वर्णा क्या है? कि वर्णा अभी गुरुदेव फरमा रहे थे ना कि एक एक स्कंद में भी एक परमाणु दूसरे परमाणु को सच में स्पर्श नहीं करता, अपनी पर्याय स्वतंत्र करता है।
अपने अपने गुण स्वतंत्र हैं। हर परमाणु के अपने अपने गुण और हर परमाणु की अपनी अपनी पर्याय स्वतंत्र है। और अपने एक परमाणु की पर्याय, एक परमाणु के गुण दूसरे परमाणु में नहीं मिलते, एक परमाणु की पर्याय दूसरे परमाणु में नहीं मिलती। और स्कंद रूप से सारा होने पर भी, क्यों? क्योंकि भाई साहब एक पुद्गल द्रव्य की वर्तमान पर्याय का दूसरे पुद्गल द्रव्य की वर्तमान पर्याय में अन्योन्य भाव है। ये दो स्कंदों के बीच तो बहुत स्थूल दृष्टि से समझाने के लिए पढ़ाया जाता है। सच में एक स्कंद में एक परमाणु की वर्तमान पर्याय का दूसरे पुद्गल परमाणु की वर्तमान पर्याय में अभाव, इसका नाम अन्योन्य भाव है। क्यों? क्योंकि दो स्कंदों में थोड़ी भेद ज्ञान कराना हमें तो स्कंद में जो हमें द्रव्य पने की बुद्धि हो गई है, उस स्कंद में द्रव्य पने की बुद्धि छुड़ानी है। क्यों? क्योंकि दृष्टि गोचर पुद्गल स्कंदों में द्रव्य रूप बुद्धि, यह मिथ्यात्व का एक प्रकार पंडित दीपचंद जी साहब कासलीवाल ने भाव दीपिका में लिया है। क्या साहब, मिथ्यात्व का पुद्गल को स्कंद को हम द्रव्य मान, उसमें क्या फर्क पड़ता है? क्या फर्क इसलिए पड़ता है कि जैसे तुम पुद्गल स्कंद को जो कि पर्याय है, समान जाति पर्याय हुई ना, तो उसे तुम द्रव्य मान रहे हो, इसी तरह आत्मा की वर्तमान पर्याय को भी द्रव्य माने बिना नहीं रह सकते। क्यों? क्योंकि जब इतनी स्थूल पर्याय भी तुम्हें द्रव्य दिखाई दे रही है तो सूक्ष्म पर्याय द्रव्य नहीं दिखाई देगी, हम कैसे मानेंगे, है ना? ये बात कह रहे हैं यहां पे भाई, बहुत गजब की बात है। ऐसी सहज ज्ञान ज्योति द्वारा जिसमें से सब संशय दूर कर दिए गए हैं, ऐसे स्वरूप वाले होने के कारण अतीन्द्रिय हैं। मैंने भगवान आत्मा अतीन्द्रिय स्वरूप है, क्योंकि पर को कभी स्पर्शित ही नहीं हुआ। सभी संशय दूर कर दिए गए हैं। यह कैसे होगा, कैसे होगा, ऐसे संशय की वहां क्या नहीं है, गंध नहीं है। संशय तो नहीं है, लेकिन संशय की गंध भी नहीं है। गंध भी नहीं का मतलब क्या, कि जैसे होता है ना हींग होती है ना हींग, तो जिस डिब्बी में हींग हो तो उसमें तो हींग की खुशबू, क्या बोलते हैं, खुशबू बोलते हैं, खुशबू बोलेंगे, तो हींग की खुशबू उसमें तो रहती है क्योंकि हींग है। लेकिन हींग चले जाने के बाद भी, हींग खत्म हो गई तो भी उसकी खुशबू रहती है, है ना। यहां तो कहते हैं गंध भी नहीं रहती। आ गया, ये है इसका अर्थ। आ गया। हाँ, कैसे होगा? ऐसे संशय तो है ही नहीं, यानी संशय रूपी हींग तो है ही नहीं, लेकिन संशय रूपी हींग की गंध भी नहीं आ गया। ऐसा ऐसा प्रभु चैतन्य निस्संदेह निष्कारण पर के कारण बिना अपने निज कारण परमात्मा से साबित, साबित माने सिद्ध, यह सिद्ध पर्याय की बात नहीं है, साबित माने सिद्ध, प्रूफ यह है। उसकी दृष्टि करना, उसका ज्ञान करना और उसमें लीनता करना, ये पूरे 12 अंग का सार है। बाकी सब बाहर की बातें धमाल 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 है। क्या कहा? 12 अंग का सार क्या? कि आत्मा को जानना, इसका नाम 12 अंग का सार। अरे जिसने आत्मा को जाना, भाव श्रुत Kevali हो गया। परसों गुरुदेव के प्रवचन में आया था, द्रव्य श्रुत Kevali तो द्वादशांग का पाठी है, है ना। लेकिन जिसने अपने ज्ञान में भगवान आत्मा को जान लिया, वो भाव श्रुत Kevali हो गया। क्यों? क्योंकि श्रुत ज्ञान में सारे द्वादशांग में एकमात्र आत्मा को जानने की बात थी और वो काम उसने कर लिया। सारा द्वादशांग का सार आ गया। समय सार में एक कलश आया कि द्वादशांग में जिनागम में तो अनुभूति करने का विधान है। अब क्या नहीं जाना उसमें? अरे साहब वो तीन लोग, वो सुमेरु पर्वत तो जाना ही नहीं, वो कर्म की प्रकृतियां तो जानी ही नहीं। अरे कर्म की प्रकृतियां उसने जानी नहीं, नहीं जानने पर भी जितनी कर्म प्रकृतियों का विच्छेद होना था वो हो गया उसको। और तुम कर्म प्रकृतियां जान जान कर के भी कर्म प्रकृतियां बांधे जा रहे हो। आ गया। बहुत अद्भुत बात है भाई, है ना। ये सब बहुत बातें हैं सारी। तो ये गुरुदेव ने बहुत इसमें से ये बात ली है ना। अब देखो ये लास्ट में नीचे एक और पैरा इसी प्रकार का कि आहा ये राग था और मैंने राग छोड़ा, ये संशय भी दूर हो गया। क्या गजब बात कह रहे हैं। क्यों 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 संशय क्यों कह रहे हैं कि भाई मेरे स्वभाव में राग था ही नहीं, मैं रागी हूं ऐसा भ्रम था, वो भ्रम दूर हो गया। आत्मा राग को छोड़े है, नहीं नहीं साहब राग तो छोड़ना पड़ेगा। कि परद्रव्य को आत्मा छोड़ सकता है? पहले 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 परद्रव्य की बात कर रहा हूं पहले, कि आत्मा परद्रव्य को ग्रहण कर सकता है? आत्मा परद्रव्य का त्याग कर सकता है? नहीं कर सकता ना। तो आत्मा पर तत्व को ग्रहण कर सकता है, आत्मा पर तत्व का त्याग कर सकता है। जैसे शरीर आदि पुद्गल जीव द्रव्य से भिन्न परद्रव्य है, इसी तरह रागादि भाव जीव तत्व से भिन्न पर तत्व है, आश्रव तत्व है। आश्रव तत्व को आत्मा ग्रहण करे, जीव तत्व आश्रव तत्व को ग्रहण करे। हमारी समस्या क्या है, देखो दो तरह से समझो कि जब द्रव्य और पर्याय की शैली में बात करते हैं तब तो राग आत्मा की पर्याय में है ऐसा बोला जाएगा, जिनवाणी भी बोलेगी और बोला है। लेकिन जब तत्व की बात की जाए तो जीव तत्व में आश्रव तत्व नहीं है। क्या कहा? जीव तत्व में आश्रव, क्योंकि तत्व है ना, तत्व तत्वार्थ, तत्व माने वस्तु और अर्थ माने उसका स्वरूप, माने अर्थ माने पदार्थ और तत्व माने उसका स्वरूप, ऐसा उल्टा हो गया था, है ना। अर्थ माने पदार्थ, तत्वार्थ, तो अर्थ माने पदार्थ और तत्व माने उसका स्वरूप। तो आश्रव एक अर्थ है, है ना, और उसका स्वरूप है शुभाशुभ विकारी भाव का उत्पन्न होना। तो आश्रव तत्व, आत्मा जीव तत्व है। तो एक जैसे एक द्रव्य दूसरे द्रव्य को ग्रहण नहीं करता और एक द्रव्य दूसरे द्रव्य का त्याग नहीं करता। क्यों? क्योंकि एक हर द्रव्य में, वैसे तो जीव द्रव्य में है शक्तियों के वर्णन में, लेकिन ये शक्ति सब में है। त्यागोपादान शून्यत्व शक्ति, ये सामान्य शक्ति। तो तत्व में घटित करो इसी बात को। अगर आप ये नहीं मानोगे, एक तत्व को दूसरे तत्व का ग्रहण करने वाला मानोगे तो सात तत्व कैसे सिद्ध करोगे? भाई हम यही तो आपत्ति देते हैं ना कि एक द्रव्य दूसरे द्रव्य का कर्ता होगा तो क्या होगा कि ये तन्मय से परिणमय, माने उस रूप होना पड़ेगा ना, उस रूप होकर के आप उसके कर्ता हो सकते हो ना। रोटी का कर्ता कब हो सकता है? कि आत्मा रोटी बन जाए, आटा बन जाए तो आत्मा रोटी का कर्ता हो सकता है। कि शरीर भी आटा बन जाए तो रोटी का कर्ता हो सकता है। कुमार घड़े का कर्ता कब हो सकता है? कि कुमार मिट्टी बन जाए फिर घड़े का कर्ता हो जाए। तो जो व्यवस्था दो द्रव्यों के बीच है वही व्यवस्था दो तत्वों के बीच है। समझा गया? आश्रव का कर्ता आश्रव को कहा, 13वीं गाथा पढ़ो समय सार की। आश्रव होने योग्य और आश्रव करने वाला दोनों आश्रव है।
ऐसे सब घटित किए और जीव को इन पर्याय रूप नौ पर्याय रूप आश्रव बंध पुण्य पाप संवर निद्रा मोक्ष आदि तत्वों का अकर्ता कहा। क्यों अकर्ता कहा? जीव को अकर्ता क्यों कहा? मोक्ष का अकर्ता जीव को क्यों कहा? क्योंकि मोक्ष का कर्ता कोई है। कौन है मोक्ष का कर्ता, है ना? तो उन्होंने कहा मोक्ष करने वाला और मोक्ष होने योग्य, होने योग्य एक समय का परिणाम और करने वाला कर्म का अनुदय, इस तरह घटित करके जीव को अकर्ता सिद्ध किया। आगे बात समझ। मैं क्षयिक भाव को क्यों करूं? क्योंकि कर्म का क्षय करता है ना क्षयिक भाव को। क्षयिक भाव नाम क्यों पड़ा उसको? उसका नाम क्षयिक भाव क्यों पड़ा? जीव की ओर से क्षयिक भाव नाम पड़ा है कि कर्म के क्षय की ओर से क्षयिक भाव नाम पड़ा है? बताओ जरा। तो जब कर्म के क्षय की ओर क्षयिक भाव नाम पड़ा तो फिर मेरे पे क्यों ये आरोप लगाते हो कि मैंने क्षयिक भाव को किया? आत्मा ये कहता है कि वो औदयिक भाव है ना। क्या कहा? वो औदयिक भाव है ना। ये औदयिक भाव नाम किसकी ओर से पड़ा उसका? क्या उदय की? अरे जब उदय की ओर से उसका नाम औदयिक भाव पड़ा तो तुम आत्मा पर यह आरोप क्यों लगाते हो कि आत्मा ने औदयिक भाव किया? क्योंकि आत्मा तो पारिणामिक भाव है और पारिणामिक भाव निष्क्रिय है, अक्रिय है। निष्क्रिय का क्या अर्थ है? कि बंध रूप और मोक्ष रूप, बंध मार्ग रूप और मोक्ष मार्ग रूप, क्रिया और परिणति से शून्य है। 320 गाथा जयसेनाचार्य की टीका पढ़ो तो जिनागम को कहानी लिखा है, है ना। क्योंकि अब अपन भेद ज्ञान की दिशा में चल रहे हैं। वस्तु की सिद्धि एक बार हमने कर ली, जान लिया कि द्रव्य पर्याय स्वरूप वस्तु है, आत्मा की पर्याय में ये सब होता है। वो पर्याय, वो वस्तु की सिद्धि करने के बाद अब प्रयोजन की सिद्धि की बात चल रही है ना। आगे भैया समझ में, है ना। ये इसमें एक बहुत बढ़िया कि मैंने ये राग था और मैंने राग छोड़ा, ये क्या है? ये संशय। और संशय किसमें जाता है पता है आपको? 5 प्रकार के मिथ्यात्व में संशय नाम का एक मिथ्यात्व है। है कि नहीं? बोलो, 5 प्रकार के मिथ्यात्व के नाम बताओ।
क्या कहा, समझ में आया? यह भी संशय है कि आत्मा में राग था, तो आत्मा में राग मानने वाला उसने आत्मा को क्या माना? आत्मा को रागी माना। मिथ्यात्व है कि सम्यक दर्शन है, है ना? इसका नाम मिथ्या दर्शन है। ये संशय नाम का मिथ्यात्व है। आ गया। और क्या हुआ? मैंने राग को दूर किया। कि जब तेरे में राग था ही नहीं तो तूने राग को दूर कैसे किया? कि जिसमें राग हो और वो राग को दूर करे, ये बात तो समझ में आती है। मेरे में राग है ही नहीं। एक बार उस राग का निषेध क्यों नहीं आता कि मुझ में राग नहीं है? क्योंकि राग आश्रव का लक्षण है और मैं ज्ञान स्वरूप चैतन्य हूं। तो ये संशय जिसका दूर हो गया, अर्थात मैं तो अरागी चैतन्य हूं, आ गया, तो ये संशय भी दूर हो गया है। मुझ में राग है और मैंने राग को छोड़ा, ऐसा संशय है नहीं। बराबर? Vastu में ऐसा संशय नहीं है। आ गया। फिर मलजनक क्षय भाव वगैरह की चर्चा अपन लोगों ने करी ली थी, ये बहुत मार्मिक चर्चा है। और उसके बाद देखो, ये सब तुलना करने के बाद फिर आचार्य देव ने एक कलश लिखा। बहुत मार्मिक है बातें। तो वो कलश में क्या लिखा कि शुद्ध अशुद्ध की, इसका भी हिंदी पद्य अनुवाद पढ़ता हूं, बहुत मजा आएगा। देखो, मिथ्या दृष्टि को सदैव ये शुद्ध अशुद्ध विकल्प रहे, ज्ञानी को तो सदा कार्य और कारणत्व भी शुद्ध रहे। Paramagam का अतुल अर्थ जो सम्यक दृष्टि स्वयं जाने, सारा सार विचारक दी से उनको हम वंदन करते। मुनिराज के ये शब्द निकले, ऐसे सारा सार के अतुल अर्थ को जो जानता है, जो सम्यक दृष्टि स्वयं जानता है, उसे हम वंदन करते हैं। तो सम्यक दृष्टि को मुनिराज वंदन करते हैं? पे सुरनाथ जजे है, क्या मतलब वहां पे?
जजे माने अष्टद्रव्य की थाली लेके पूजा करते हैं, जजे माने प्रशंसा करते हैं। अरे मुनिराज भी उस सम्यक दृष्टि को वंदन करते हैं, माने उसको प्रशंसा करते हैं, उसको कहते हैं कि तुम्हारे इस मार्ग की हमें अनुमोदना आती है, धन्य हो तुम कि संसार के बंधनों को तोड़कर आज तुमने मुक्ति मार्ग में प्रवेश किया। अरे मुनिराज को भी सम्यक दृष्टि के प्रति ऐसा बहुमान का भाव, ऐसा अहोभाव मुनिराज को भी आता है, है ना। ऐसी द्वेष बुद्धि नहीं होती कि ये तो ग्रस्त पंडित है। सम्यक दृष्टि पंडितों की बात कर रहा हूं मैं, है ना, कि टोडरमल जी नहीं चलेगा, बनारसी दास जी नहीं चलेगा। क्यों नहीं चलेगा? क्योंकि ग्रस्त थे। एक तो ये दशा और एक ये दशा कि उसे हम वंदन करते हैं। यह वंदन करने का मतलब प्रशंसा करते हैं, अनुमोदना करते हैं, उस मार्ग की अनुमोदना में हम खड़े हैं, तुम धन्य हो, तुमने ये काम किया। तो उसमें क्या बात कही? इसमें ये कहा कि शुद्ध अशुद्ध की जो विकल्पना, क्या विकल्पना? विपरीत कल्पना, मिथ्या मान्यता, अनिश्चय, शंका, भेद करना, ये है ना। शुद्ध अशुद्ध की जो विकल्पना वह मिथ्या दृष्टि को सदैव होती है। क्या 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 होती है विकल्पना, क्या होती है मिथ्या दृष्टि को? वो ये मानता है कि अभी मैं अशुद्ध हूं और मुझे अशुद्धता का अभाव करके शुद्ध होना है। सामान्य रूप से विचार करने पर अपने को लगता है कितना ईमानदार आदमी है, देखो कह रहा है कि मेरे में अभी मैं अशुद्ध हूं और अब मुझे अशुद्धता का अभाव करना है, मुझे शुद्ध होना है। तो वो ईमानदार नहीं है, पहला ही घड़ा उल्टा है उसका। क्यों? मैं अशुद्ध हूं कि जब तू ही अशुद्ध हो गया तो अशुद्धता कैसे दूर करेगा, ये बता पहले, है ना। माना पर्याय पर खड़ा रहकर द्रव्य में कल्पना करता है, पर अभी मैं पर्याय में अशुद्ध हूं, अब मुझे पर्याय, अभी मुझे शुद्ध। अरे तो तू कौन है, तू है कौन, ये तो बता पहले।
ये तो नक्की कर कि तू कौन है। तू जहां है वहां अशुद्धता है क्या? तू तो परम पवित्र प्रभु है, है ना। एक समय की अवस्था से, अशुद्धता से मैं अशुद्ध हूं और अब मुझे अशुद्धता मिटाना है और मुझे शुद्धता प्रकट करना है। ये शुद्धता प्रकट करने की कोई विधि नहीं है। आया है ना। देखो इसमें गुरुदेव श्री ने 2 मिनट में पूरा कर रहे हैं, फिर बाकी कर लेंगे। ये लिखा, एक रूप भगवान त्रिकाली, शुरुआत किया प्रवचन की जहां से इस कलश पे कि एक रूप भगवान त्रिकाली, उसमें शुद्ध और अशुद्ध ऐसे भेद पर्याय दृष्टि जिसे रहती है। क्या कहा? भगवान आत्मा तो एक रूप है, अब एक रूप में तूने दो भेद कर दिए, शुद्ध अशुद्ध हूं, शुद्धता शुद्ध होना है। कि जहां स्वीकार ही ये हो कि अशुद्ध हूं, वहां शुद्धता प्रकट करने का अवसर कहां रहा? आ गया। और शुद्ध स्वभाव को देख करके ये बोला कि मैं शुद्ध हूं, तो अब अशुद्धता कहां रही? वो तो ज्ञान के Gyey में चलिए। बहुत बढ़िया बात कह रहे हैं। एक रूप भगवान त्रिकाली, उसमें शुद्ध और अशुद्ध ऐसे भेद पर्याय दृष्टि जिसे रहती है वह मूढ़ जीव है। मैं नहीं कह रहा हूं, गुरुदेव कह रहे हैं। क्यों? क्योंकि पर्याय की अशुद्धता से उसने द्रव्य को ही अशुद्ध मान लिया और पर्याय की शुद्धता से द्रव्य को शुद्ध मानता है वो। आ गया। द्रव्य निरपेक्ष शुद्ध है, पर्याय की अशुद्धता हो उस काल में भी द्रव्य में अशुद्धता ने प्रवेश किया ही नहीं, और द्रव्य के आश्रय से शुद्धता प्रकट हो तो उस प्रकट शुद्धता का भी द्रव्य में प्रवेश नहीं। ख्याल में आ गया? वो प्रकट शुद्धता हुई तो द्रव्य शुद्ध है ऐसा प्रसिद्ध हुआ। क्या कहा? ध्यान से सुनना। तो पर्याय में शुद्धता प्रकट हुई ना, तो शुद्धता प्रकट हुई तो द्रव्य शुद्ध है ऐसा प्रसिद्ध हुआ, पर्याय की शुद्धता से द्रव्य शुद्ध नहीं हुआ।
द्रव्य तो पहले से शुद्ध है, और जहां मैं शुद्ध हूं ऐसा द्रव्य का स्वीकार हुआ, कहां है अशुद्धता जरा बता। आया ये कहना चाह रहे कि तू तो पर्याय पे खड़ा है, मैं अशुद्ध अशुद्ध शुद्ध और अशुद्ध की विकल्पना, विकल्पना का मतलब क्या होता है? विपरीत मान्यता, ये तेरा ऐसा स्वरूप ही नहीं जैसा तू मानता है, है ना। वह मूढ़ जीव है क्योंकि शुद्ध अशुद्ध की अपेक्षा रखता है। शुद्ध, यह शुद्ध था, शुद्ध हुआ तो अशुद्ध की अपेक्षा रह गई, है ना। अशुद्ध का त्याग किया तो अशुद्ध का त्याग और शुद्ध का ग्रहण हुआ। यह शुद्ध अशुद्ध की विकल्पना, मिथ्या कल्पना, विपरीत कल्पना, मिथ्या मान्यता, निश्चय अनिश्चय, शंका, भेद करना, है ना। फिर गुरुदेव ने कहा बहुत कठोर बात बापू। अब वो बहुत कठोर बात है ना, वो कल अपन चर्चा करेंगे क्या कठोर बात है।